हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस चैनल में। मेरा नाम है Rv. आज मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ Redmi Note 6 Pro। तो इस वीडियो के अंदर हम करेंगे इस मोबाइल की Unboxing और जानेंगे इसके अंदर आपको क्या-क्या features मिल जाते हैं और आपको इसे ख़रीदना चाहिए या नहीं ख़रीदना चाहिए। तो अगर आप देख रहे हैं 10 से पंद्रह हज़ार रुपये तक के बजट का मोबाइल, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। मैं आपको बताऊंगा आपके लिए मोबाइल कैसा रहेगा कैसा नहीं। तो बॉक्स आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाता है व्हाइट Colour के अंदर, जिस पर लेफ्ट एंड राइट साइड पर आपको लिखा हुआ मिल जाता है Redmi Note 6 Pro। इसके अलावा इसके ऊपर जो प्राइस दिया गया है MRP है पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की। यह है चार जी बी रैम चौंसठ जी बी इंटरनल स्टोरेज वाला वेरिएंट। इसके अलावा आपको मिल जाती है इन्फॉर्मेशन Colour के बारे में। बैक साइड से आप देखेंगे तो इसके अंदर आपको स्पेसिफिकेशंस लिखी हुई मिल जाती हैं। ट्वेंटी प्लस टू मेगा पिक्सल का इसके अंदर आपको डुअल कैमरा मिल जाता है फ्रंट साइड पे भी, जिससे आप पोर्ट्रेट मोड्स वाली फोटोज़ आराम से ले सकते हैं। चलिए कर लेते हैं अनबॉक्स इसको और देखते हैं इसमें क्या-क्या कंटेंट्स आपको रखे हुए मिल जाते हैं। तो सबसे पहले आपको रखा हुआ मिल जाता है मोबाइल कुछ इस तरीके से। इसकी डिटेल लुक अभी देखेंगे, इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में आपको क्या-क्या मिल जाता है। तो एक मिल जाता है आपको मिनी बॉक्स, जिसकी बैक साइड पर आपको लगा हुआ मिल जाता है सिम इजेक्टर टूल कुछ इस तरीके से। एक मिल जाता है इसके अंदर आपको यूज़र मैनुअल कुछ इस तरीके से लुक में आप देख सकते हैं। इसके अलावा आपको मिल जाता है एक सिंपल सा काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट केस कुछ इस तरीके के लुक के अंदर। एक मिल जाती है आपको बॉक्स के अंदर डेटा केबल, जिसकी थिकनेस भी ठीक ठाक है और लेंथ भी काफ़ी सही है। बाकी इसके अलावा इसके अंदर देख लेते हैं इसके अंदर आपको टाइप सी केबल मिलती है या नहीं मिलती है, तो हम निकाल के देख लेते हैं। इसके अंदर आपको मिलती है USB to micro USB cable, type C cable इस मोबाइल के साथ नहीं आती है, ये चीज़ आप देख सकते हैं। इसके अंदर अगर टाइप सी केबल मिल जाती काफ़ी अच्छा रहता। इसके अलावा आपको मिल जाता है ये चार्जर, स्पेसिफिकेशंस आप पढ़ सकते हैं। आउटपुट आपको मिल जाता है फाइव what to ampere का। इसके अलावा आपको ब्लैक Colour के अंदर ये चार्जर मिल जाता है कुछ इस तरीके के लुक में, काफ़ी छोटा सा चार्जर है। Xiaomi के मोबाइल्स में ज़्यादातर आपको यही चार्जर देखने को मिलता है। फास्ट चार्जर आपको इस मोबाइल के साथ देखने को नहीं मिलता है। चलिए बात कर लेते हैं डिज़ाइन के बारे में। तो मोबाइल आपको मिल जाता है कुछ इस तरीके के लुक में आपको Redmi Note 5 Pro की तरह बिल्कुल, और Redmi 6 Pro अगर आपने देखा है ये बिल्कुल उसी तरीके के लुक में आपको मिल जाता है। ऊपर की तरफ आपको लेफ्ट साइड में डुअल कैमरा मिल जाता है और इसके अंदर आपको नीचे की तरफ मिल जाती है MI की ब्रांडिंग। इसके अलावा आप देख सकते हैं कैमरा आपको कुछ उसी तरीके के एंगल में दिया गया है जैसे कि Redmi Note 5 Pro में मिल जाता है। Rose Gold Colour आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है इस मोबाइल के अंदर। बाकी आप देख सकते हैं शेडिंग का डिफरेंस, ऊपर की तरफ आपको थोड़ी डार्क मिल जाती है। सिम की ट्रे आप देख सकते हैं इसके अंदर आपको कुछ इस तरीके से मिल जाती है। दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें आप एक साथ नहीं लगा सकते, या फिर आप एक सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड लगाइएगा या फिर दो सिम कार्ड एक साथ लगाइएगा। चलिए बात कर लेते हैं बेजल्स के बारे में। तो आप देख सकते हैं कुछ इस साइज़ के अंदर मोबाइल के अंदर आपको बेजल्स देखने को मिल जाते हैं। डिस्प्ले आपको मिल जाती है नाइनटीन इस टू नाइन की रेशो में इस मोबाइल की। बाकी डिस्प्ले मिल जाती है इस मोबाइल के अंदर आपको सिक्स पॉइंट टू सिक्स इंचेस की। चलिए कर लेते हैं बूट इस मोबाइल को और देखते हैं यूजर इंटरफेस आपको किस तरीके का देखने को मिल जाता है। तो जैसे ही आप इसको बूट करेंगे सबसे पहले आपको लिखा हुआ मिल जाता है स्क्रीन के ऊपर एम आई।
और नीचे छोटा सा लिखा हुआ है एम आई डॉट कॉम। बाकी चार जी बी रैम आपको मिल जाती है इसके अंदर, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। प्राइस जो है इसका चौदह हज़ार रुपये के आसपास आप खरीद सकते हैं फ्लिपकार्ट पे, अभी की प्राइस है। बाकी अगर थोड़ा प्राइस बढ़ जाए तो कुछ कह नहीं सकते क्योंकि ये फ्लक्चुएट होते रहते हैं टाइम के साथ। बाकी इस मोबाइल के अंदर आपको जो डिस्प्ले मिलती है 6.26 इंचेस की, वो मिल जाती है आपको एक नॉच वाली डिस्प्ले। तो काफ़ी बड़ी नॉच आपको इस मोबाइल के अंदर देखने को मिल जाती है, आप देख सकते हैं। कर लेते हैं इस मोबाइल को पूरी तरह सेट ताकि इसकी नॉच भी एडजस्ट हो जाए। और ये चीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताइएगा, आपको छोटी नॉच ज़्यादा पसंद है या फिर बड़ी नॉच ज़्यादा पसंद है। वेट के बारे में बात करें तो एक सौ बयासी ग्राम के आसपास इसका वेट आपको मिल जाता है। और पीपीआई के बारे में बात करें तो 403 पीपीआई आपको इस मोबाइल के अंदर मिल जाता है। बैक साइड के अंदर इस मोबाइल में आपको मिल जाता है डुअल कैमरा 12 प्लस फाइव मेगापिक्सल का, और फ्रंट में भी इसके अंदर आपको मिल जाता है डुअल कैमरा 20 प्लस टू मेगापिक्सल का। तो इसके अंदर चार कैमरा आपको देखने को मिल जाते हैं, फ्रंट पे भी बैक पे भी दोनों साइड आपको डुअल कैमरा मिल जाता है, लेकिन फ्रंट में आपको फ्लैश देखने को नहीं मिलती है। इसके अलावा नॉच के अंदर मैं आपको दिखा देता हूँ, इसके अंदर आपको मिल जाते हैं दो कैमरा, सेंसर, स्पीकर। ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, लेकिन फास्ट चार्जर आपको अलग से लेना पड़ेगा। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो आपको सिम की ट्रे देखने को मिल जाती है कुछ इस तरीके से, और आप देख सकते हैं इसके अलावा इसके अंदर और कुछ नहीं दिया गया। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो आपको मिल जाता है स्पीकर, माइक और बिल्कुल बीच में आपको देखने को मिल जाता है चार्जिंग पॉइंट। तो USB to micro USB cable ही इसके अंदर लगती है, टाइप सी केबल इस मोबाइल के अंदर नहीं लगती है। बाकी इसके अलावा आप राइट साइड से इस मोबाइल को देखेंगे तो आपको मिल जाती हैं वॉल्यूम कीज़ और उसी के ठीक नीचे आपको मिल जाती है पावर की। इसके अलावा आपको डिज़ाइन कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है, आप देख सकते हैं Rose Gold Colour के अंदर ये मोबाइल कैसा लग रहा है। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे मोबाइल को तो इसके अंदर आपको 3.5 पॉइंट फाइव एम एम का जैक मिल जाता है लेफ्ट साइड पे, बीच में मिल जाता है नॉइस कैंसिलेशन माइक और मिल जाता है आपको I R blaster, जिससे आपका एम आई रिमोट आराम से काम कर जाएगा। बाकी इसके अलावा और कुछ नहीं दिया गया। बैक साइड से आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके से आपको डिज़ाइन मिल जाता है, कंप्लीट लुक इस मोबाइल का। आप मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर इस मोबाइल का डिज़ाइन आपको कैसा लगा। बहुत ही ज़्यादा सिमिलर है Redmi Note 5 Pro से, Redmi 6 Pro से। बाकी बीच में देखने को मिल जाता है आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर। दो सिम कार्ड जियो के फोर जी के एक साथ चल जाएंगे, उसके अंदर आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। बस प्रॉब्लम यही है दो सिम कार्ड एक साथ लगाने के बाद मेमोरी कार्ड नहीं लगा सकते, और मेमोरी कार्ड लगा के आप दो सौ छप्पन जी बी तक मेमोरी बढ़ा सकते हैं इस मोबाइल की। बाकी इसके अंदर आप देख सकते हैं डिस्प्ले का डिज़ाइन कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाता है। नॉच कैसी लग रही है और बेजल्स इस मोबाइल के कितने छोटे आपको देखने को मिल जाते हैं। चलिए चलते हैं सेटिंग्स के अंदर और देखते हैं क्या क्या स्पेसिफिकेशंस डिटेल में आपको देखने को मिल जाती हैं। थोड़ी सी बढ़ा लेते हैं इसके अंदर ब्राइटनेस। बैटरी के बारे में बात करें तो चार हज़ार एम एच की इसके अंदर आपको बैटरी मिल जाती है और यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाता है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा सिमिलर यूज़र इंटरफेस आपको वही देखने को मिल जाता है। अबाउट फ़ोन में चलते हैं तो आप देख सकते हैं चौंसठ जी बी में से आपको जो मेमोरी मिलती है वो मिलती है बावन जी बी के आसपास। तो बारह जी बी के आसपास ऑलरेडी कंज्यूम्ड है। इसके अलावा एंड्रॉयड वर्जन की बात करें तो इसके अंदर आपको मिल जाता है ओरियो का लेटेस्ट वर्जन एंड्रॉयड ओरियो 8.1। बाकी प्रोसेसर के बारे में बात करें तो स्नैपड्रैगन का 636 प्रोसेसर आपको मिल जाता है इसके अंदर, जो कि है एक 1.8 गीगाहर्ट्ज़ का ऑक्टा कोर प्रोसेसर। आप देख सकते हैं रिसेंट एप्लीकेशन की विंडोज़ जो आती हैं वो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिल जाती हैं इस मोबाइल के अंदर। अब बात कर लेते हैं आपको इस मोबाइल को ख़रीदना चाहिए या नहीं ख़रीदना चाहिए।
तो अगर आप ऑलरेडी Redmi Note 5 Pro चला रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा इस मोबाइल पर अपग्रेड करना आपके लिए एक बेटर डिसीजन नहीं रहेगा, क्योंकि इसके अंदर आपको ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलते हैं। नॉच वाली डिस्प्ले आपको देखने को मिल जाती है, इसके अलावा ज़्यादा फ़र्क आपको देखने को नहीं मिलता है। फ्रंट में आपको डुअल कैमरा मिल जाता है, तो और कुछ ज़्यादा ख़ास फ़र्क नहीं है। इसके अलावा अगर आप परचेस करने की सोच रहे हैं इसको तो डिपेंड करता है आपके ट्रस्ट के ऊपर, आपको रेडमी के ऊपर ट्रस्ट है, शाओमी के ऊपर आपका ट्रस्ट है या नहीं है। और अगर आपकी नीड कैमरे की है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप ये मोबाइल परचेस कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा कैमरे की इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस मिल जाती है, बैक कैमरे की भी, फ्रंट कैमरे की भी। आपकी नीड बैटरी की है तो चार हज़ार एम एच की इसके अंदर आपको बैटरी मिल जाती है, जिससे आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाती है। इसके अलावा अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, व्हाट्सएप, फेसबुक, यूट्यूब ही यूज़ करते हैं तो इसके अंदर तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। चार जी बी की रैम मिल जाती है, स्नैपड्रैगन सिक्स थर्टी सिक्स आपको प्रोसेसर मिल जाता है। बाकी अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो चौदह हज़ार रुपये की वैल्यू में स्नैपड्रैगन सिक्स थर्टी सिक्स इसके अंदर आपको प्रोसेसर मिलता है। अगर आप नज़र डालें दूसरे ब्रांड्स के ऊपर तो नोकिया 5.1 प्लस में ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास आपको मिल जाता है मीडिया tech का पी सिक्सटी प्रोसेसर, जो कि इससे काफ़ी ज़्यादा प्रोसेसर पावरफुल है। तो ये चीज़ थोड़ी सी इस मोबाइल के अंदर डिसअपॉइंटिंग लगी कि इसके अंदर आपको प्रोसेसर वही दिया गया, काफ़ी ज़्यादा नया कुछ इंप्रूवमेंट इसके अंदर नहीं किया गया। अब आप मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर ये मोबाइल आपको कैसा लगा, कोई कमी इस मोबाइल के अंदर लगी तो वो क्या लगी, कोई अच्छाई लगी तो वो भी ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर कैसा आपको ये मोबाइल लगा। वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कर दिएगा, चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लिएगा, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि मेरी नई वीडियोस के अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप, फेसबुक पे। मिलते हैं किसी नई Unboxing, स्पीड टेस्ट या फिर कंपैरिजन के साथ किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।